नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप सब आसा करती हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे तो अभी देखिए मैं यहां पर नहां धो करके जो कपड़े में पहनी थी ओधोली है और बच्चे लोग भी नहाये थे सबी में धोली थी उसके बाद मैं यहां पर सुखने के लिए डालने तो अभी लगभग बज गए होंगे आठ नौ बज गए होंगे उस टेम में नहा धो ली थी उसके बाद में कपड़े टांग रही हों तो इससे पहले सबी बच्चे को मैं खाना उना दे दी थी वो लोग खा करके वो लोग चले गए इसकूल उसके बाद में अराम से नहाई ध होई और ये देखिए अभी ये मतलब दू-पहर का टेम है इस टेम होटल का सारे काम हो चूपे थे में नहाद हो करके रोहन के साथ में उसको भी में नहला दी थी तो इसको तेल लडाल दी थी फिर वो सो गया था तो कुछ देरी तक शो गए थे उसके बाद हम रोहन के साथ भी सो गए थे उससे पहले मैं एक दो बलाज में हुक टाली थी उसके बाद मैं रोहन को सुला दी थी उसके साथ मैं भी सो गई थी सोने के बाद मैं थोड़ा सन निंदा आ गया था तो मैं सो गई बहुत जादा ही निंदा गई उसके बाद उठ गई और यहाँ पर होटल के का निप्टा करके मैं यह बरतन सभी निकाल ले थी उसके बाद सभी को धो माज दी हूँ यहाँ पर थोड़ा जाड़ू लगा देते हैं क्योंकि माजने धोने के बाद सक्षडीज उठा थोड़ा सा यहाँ पर ज्यादा हो जाता है तो फिर इसको हम जाड़ू करके बाहर निका है पैर उठता है तुब पिर उठता है तो फिर इसको में पैट में बांती हम न थोड़े दे खिली तो वह wystabilis to get the internet. फिर मैं जाड़ू करने लगी हूं अंदर में लैट नहीं है अंदर की मैं जाड़ू कर दी हूं अभी होटल निकलाए है न तो पूरे घर में फैला हुआ था कजड़ा तो फिर मैं सारे रूम को जाड़ू करती हूँ उसके बाद यह आंगन को भी मैं जाड़ू कर दूँगी अभी नहावा चलता है और उसके बाद बहुत जादा अंदर ही आता है धूल और देखे यह लगभग तीन बज़े के आसपास है वीडियो तो अभी बच्चे भी स्कूल से छूटी हो करके आ गए थे जब मैं जाड़ू लगा रही थी दो पहर का जो होटल निकलता है न अड़ाए बज़े हम लोग का होटल निकल जाता है बाहर उसके बाद मैं जाड़ू बरतन साफ सफाय का काम करना सुरू कर देती हूँ दो पहर का और अभी बच्चे आ गए थे इसकूल से वो लोग अभी खाना उना खाएंगे मैं यहाँ पर लिपाई छबाई की काम फिर से करूँगी तो यहाँ पर सुबा में आग जलाई थी मैं एक लकड़ी वाला तो यहाँ पर देखे आग अभी तक है और चिंगारी इसमें है ही है और क्योंकि आजकल हावा चलता है ना तो बाहर में फेकने के लिए भी डर लगता है और हमारे देहात एरिया में पुआल, कचड़ा, पचड़ा यह सब तो बहुँ ज़दा रहते हैं तो फिर बहुत सारे जलाने के लिए खेत से ही लेकर के आते हैं तो उसमें चिंगारी पढ़ जाएगा तो आग ही लग जाएगा इसलिए हम नहीं फेकते हैं जल्दी से राख को क्योंकि हावा चलती है आजकल तेसके वज़़े से और यहां पर देखे मैं फिर से पेंटिंग वाला लिपाई कर रही हूँ यहां पर कलर वाला उस आंगन में आप लोग को पसंद नहीं आता है तो फिर मैं नहीं लिपाई की उसमें नहीं करूंगी और बस इधर ही करूंगी इधर थोड़ा से देखने में भी अच्छा लगता है तो इधर मैं कलर वाला लिपाई कर रही हूँ आज और मिटी गोबर का और ये कलर का दोनों हम आज लिपाई बताई करेंगे दोनों से तो यहाँ देखिए जो ये मिटी का परतन है उसमें हम गोबर घोले है चुला में आग है अभी तक भी और मैं सबको नहीं निकाले थी क्योंकि बहुत ज़्यादा गरम था तो निकालते तो फिर दिकत हो जाता है इसलिए में नहीं निकाली हूँ और चुला भी अभी तक गरम है क्योंकि लकड़ी जल्दी बुतता नहीं है तो इसके वज़े से जल्दी इसमें आग खतम नहीं होता है तो देखिए अभी हम यह पर लिपाई छबाई का काम तो कर रहे है दो पहर में आज मैं बस सिलाई का काम में न हूप डाली हूँ आई हूप ही डाल दी है बस और नहीं सिलाई की है अगले दीन सिलाए करऊँगे आज कटिंग करूनगी साम के टैम में जितने पि मैं कट करके रखी थी सभी बलावज को मैं सील दी हूँ और आई हूप भी डाल दी सभी बलावजे में और ग्रहा काएंगे तो उन्हें देना है बस और जो बाकी है कपड़े उन्हें कटिंग करना है उसके बाद ही सिलने के लिए हमें होगा और नहीं तो अभी कटिंग किया हुआ कपड़ा ही नहीं है इसलिए मैं आज सिलय नहीं की और नहीं धुआई ना उसके बाद थोड़ा सा आलस आने लगा तो पिर मैं सो गई थी और सिलाएं नहीं कर पाई बस आई हूक डाली थी उसके बाद रोहन भी रोने लगा था तो मैं उसके साथ थोड़ा देरी के लिए सो गई फिर मेरा भी आँख लग गया फिर उठी तो फिर छोले के लिए बना चोला के लिए बोईल करना था चन्ना वगेरा फिर समोसे के लिए मसाला बनाना होता है ये सब काम कर देती हूं उसके बाद में बरतन उर्तन धोई फिर ये काम पर लगी हूं क्योंकि ये सब काम भी जरूरी है पेट पोसने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ता है कुछ बाहर जाकर के काम तो करते नहीं है वो घर पर ही थोड़ा थोड़ा करके हमारा पेट अपना पाल लेते हैं और थोड़ा बहुत में सिलय भी करती हूं उससे भी हो जाता है बच्चों लोग को ठकने के लिए तो हमारी लिए घर पर ही काम मिलता है इसलिए बाहर नहीं जाते हैं और कभी-कभी ऐसे बाहर कि लोग कहते हैं खेती बारे में काम करने के लिए तो चल जाते हैं लेकिन आज कर ऐसा होता है कि हम लोग को फूरसाथ ही नहीं मिलता है घर पर ही काम बहुत ज़्यादा रहता है जब होटन होता है तो हम कहीं नहीं जाते हैं किसी का खेत में काम करने नहीं जाते हैं मजदूर किनारे में ये कलर दे दे रही हूं कैसा लग रहा है आप लोगों को बताइए का कमेंट में जरूर उधर का अंगन में मैं लिपाई की थी तो बहुत से फ्रेंट्स बोल रहे थे कि अच्छा नहीं लग रहा है ऐसे मत लिपाई करिये तो यहां पर देखे घाड़ा फूट गय थी उसके बाद उसमें मैं कलर गोली हूं तो यहां पर मैं सारे मतलब पूरे आंगन को लिपाई कर ली थी उसके बाद मैं कलर डाल रही हूं किनारे किनारे में देखने में अच्छा लगता है सुबा कर टायम उठके देखो ना जाड़ो उड़ो करो तो बहुत अच्छा ल लगता है कोई देख करके खूस होता है ना तो अच्छा भी लगता है हमको इसलिए फिर से मैं ये कलर वाला लिपाई कर रही हूं और यहां पर थोड़ा सा डिजाइन करके देख रही थी कैसा लगता है तो बस देखने हम अच्छा लगा मेरे बच्चे बोल रहे थे क्या बना बना रहे हैं तो देखे अभी देखने में भी कुछ अलग सा लग रहा है मेरा आंगन मुझे अच्छा लग रहा था देखकर के ऐसे मेरे पत्थी को ऐसे लिपाई अच्छा नहीं लगता है लेकिन मुझे अच्छा लगता है तो फिर मैं ऐसे लिपाई करने सुरू कर देती हो और अभी चुला की लिपाई हो गई है आंगन के भी ये गुबर से हो गया है बस ऐसे कलर कर देती हूं किनारे किनारे बोडर जैसा उसके बाद हमारा लिपाई पूरी हो जाएगी यहां पर देखे थोड़ा से कजड़ा बहुत ज़्यादा हो जाता हमारे पेड़ है ना उस सुक जाएगा ना तो अच्छा हो जाएगा उसके बाद देखे लिपाई पोताय करने के बाद मैं यहां पर धुआने जा रही हूं हाथ पेर को तो यहां पर दो तीन बरतने थे बच्चे खाते पीते रहते हैं तो यह दो बरतन हमेशा ही रहता है यह पर तो इसे में धो रोहन ना बोलता है तुम साड़ी पहनो मा अच्छा लगती है रोहन बोलता है सबसे चोटा बच्चा मेरा तो उसको मैं फुला दी हूँ पाने से उसके बाद जाडू कर देती हूं एक बार पूरे आंगन को ताकि अच्छा लगे देखने में सब सफ़ाई लगे सुबा में बे उठ करके तो अभी अंधेरा भी हो रहा है धीरे धीरे देखे साम का टैम हो गया तो फिर जाडू एक बर लगा देते इसे सूरज ढ़ने के बाद जाडू नहीं लगाना चाहिए बोलते हैं लेकिन में लगा देती हूं और यहाँ पर देखे जाडू ओर होने के बाद य इसमें हम पानी डाले थे तो धू उला गर करके निकल गिया मुझे पता भी नहीं चला कि किया पीसे थे इसमें तो देखे अब ही मैं सबी बरतन को धो लेती हूं इसके बाद मैं यह जो भी थोड़ा ज़ाडू कर दोंगे और उसके बाद में हाथ पर अपना धो लेती हूँ और फ्रेस हो जाती हूँ